नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस करा था, मैंने क्लियर बताया था कि मार्केट अब हो सकता है एक दो दिन कंफ्यूज करेगी, कोई बायरों को मतलब कंफ्यूज करेगी, उन्हें ट्रैप कर सकती है। और मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि सोमवार को ट्रेड थोड़ा ध्यान से करना, और हमने जो मंडे को सेटअप बनाए थे मैं उसका एनालाइज करके बता देता हूँ, और फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि ट्यूसडे के सेशन में मार्केट को हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं। अब दोस्तों, जब मार्केट फ्राइडे को क्लोज़ हुई थी तो हमने एनालाइज करा था कि मार्केट अगर इस रेंज के ऊपर क्लोज़ करती है, सॉरी इस रेंज के आसपास अगर ओपन होती है, यानी कि 45,122, इसे थोड़ा डार्क कर देता हूँ, 45,122 और नीचे 45 44,988, यानी कि इस रेंज में कहीं ओपन होती है और इस रेंज में ओपन होने के बाद ऊपर निकलती है, तो ऊपर की तरफ हमें टारगेट देखने को मिल सकते हैं 45,222 का और दूसरा टारगेट 45,333 का। लेकिन मार्केट जो ओपन होती है, हमारे जो हमने रेंज बनाई थी उसके लोअर साइड में ओपन होती है और उसके नीचे ही सारा दिन कंसोलिडेट करती रहती है। अब जो मार्केट जब यहाँ कहीं ट्रेड कर रहा था, शायद 10 बजे के आसपास की बात है, जब मैंने आप क्लियर कट बताया था कि जब मार्केट नीचे 811 को ब्रेक करेगी या ऊपर 45,555 को ब्रेक करेगी तो ऊपर की तरफ हम टारगेट देख सकते हैं, जो कि पहला टारगेट हमारा होगा 45,122 का और दूसरा टारगेट फिर वो 45,222 वाला होगा। लेकिन मार्केट ने 45,000 के आसपास गई नहीं, सारा दिन उसे नीचे कंसोलिडेट करती रही। हाँ, नीचे की तरफ एक छोटा सा टारगेट, एक ट्रेड मैंने लिया था। जब मार्केट यहाँ चल रही थी तो मैंने एक रेंज बना के दिखाई दी थी। I hope आप सभी ने वो वीडियो देखी होगी। मैंने ये एक रेंज बनाई थी कि मार्केट अगर इस रेंज के ऊपर सस्टेन करता है 5-10 मिनट, ये देखो ये रेंज बना के दोस्तों मैंने रखी हुई थी। जब मार्केट सुबह मेरे सेटअप पे ओपन नहीं हुआ था और नीचे कंटिन्यू कंसोलिडेट कर रहा था, तो मैंने ये रेंज बनाई थी कि ऊपर की तरफ 45,055 के ऊपर सस्टेन करता है, नीचे अगर 44,811 को ब्रेक करेगा तो नीचे की तरफ मैं ट्रेड ले लूँगा। अब जैसे मार्केट ने इसको ब्रेक करा था तो मैंने इस कैंडल के आसपास ही ट्रेड लिया था। कौन सी कैंडल, 10:45 वाली कैंडल थी, इस कैंडल पे मैंने ट्रेड लिया था। और जैसे ही मेरे पहले टारगेट के आसपास आया, मैंने यहाँ इस कैंडल पे यानी 10:55 की कैंडल पे मैंने अपनी 50% क्वान्टिटी निकाल दी। और जब मार्केट 10 मिनट सस्टेन करके ऊपर जाने लगा तो मैंने लगभग 11:15 के आसपास दूसरी क्वान्टिटी निकाली थी। चलिए पहले आपको ट्रेड दिखा देता हूँ मैं अपना। ये देखिए 10:50 पे मैंने ट्रेड लिया, यानी कि ये कैंडल 10:50 है, हाँ इस कैंडल पे मैंने ट्रेड लिया 830 के आसपास ट्रेड लिया। अब आप कहेंगे कि जब आपने सेटअप यहाँ का बनाया हुआ था तो ये ट्रेड पहले क्यों ले लिया? दोस्तों जब आप कंटिन्यू काम करते रहेंगे ना, इसे प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपको कैंडलों के बिहेवियर से पता चल जाएगा कि मार्केट क्या मूव दे सकती है। अब मार्केट ने देखो दोस्तों क्या करता है, मैंने किस बेस पे ट्रेड लिया। पहले मार्केट ओपन होती है, नीचे आई, कल की क्लोजिंग के आसपास क्लोज करके मार्केट ऊपर चली गई। अब ऊपर तो गई लेकिन मार्केट ने इसका हाई नहीं तोड़ा, मार्केट फिर नीचे आई, फिर ऊपर गई। अब उसने पिछले वाले का हाई भी नहीं तोड़ा, मतलब जो हाई सुबह बना हुआ था वो तोड़ा नहीं। अब मार्केट ने जैसे ये वाला लो तोड़ा था 888 वाला, तो मैं थोड़ा सा कंफर्म हो गया था मार्केट थोड़ा बहुत नीचे का मूव दे सकती है। अब मैंने पहले ही कहा था कि जब तक मार्केट, मैं अपना डेली चार्ट बता दूं कि मार्केट जब तक इस रेड कैंडल के अंदर है तब तक आपको छोटे छोटे मूव ही मिलते रहेंगे। और मैंने इस कैंडल के ऊपर वीडियो बनाई थी कि मार्केट ने फिर से एक इनसाइड कैंडल बना दी है। अब जब तक हम इस कैंडल के अपर साइड में या इस कैंडल के लोअर साइड में क्लोज नहीं करेंगे तब तक दोस्तों मुझे उम्मीद है कि अच्छा मूवमेंट हमें नहीं मिल सकता है। चलिए अपने 5 मिनट के चार्ट पे आते हैं। अब जैसे ही मुझे ये लगा कि यहाँ से ये लो ब्रेक हो गया है, तो प्राइस एक्शन चेंज हो गया है थोड़ा सा, मैंने छोटा सा रिस्क लिया था यहाँ पे और क्वांटिटी भी कम रखी हुई थी। जैसे मेरे पहले टारगेट पाया मैंने 50% क्वांटिटी अपनी निकाल दी और जब यहाँ से कंसोलिडेट करने के बाद फिर ऊपर जाने लगा तो कौन सी कैंडल थी मैं दिखा दूँ, 10-11 यानी कि 10-10 11-10 सॉरी, हाँ ये ग्रीन कैंडल जैसे ही मेरे बाइंग प्राइस के पास वापस आया था मैंने अपने 100% क्वांटिटी निकाल दी थी और उसके बाद मैंने कोई ट्रेड नहीं करा दोस्तों, सिर्फ एक यही ट्रेड हुआ था। यहाँ मैंने बाइंग करा और ये दो कुछ क्वांटिटी यहाँ निकाली थी, कुछ क्वांटिटी यहाँ निकाली। उसके बाद आज मेरा कोई ट्रेड नहीं, सिर्फ एक ही ट्रेड था। अब सारा दिन मार्केट इसी रेंज में 45,000 और नीचे 45,800, इस रेंज में सारा दिन मार्केट कंसोलिडेट करता रह गया। अब देख लेते हैं कि मंगलवार के सेशन में हमें ट्रेड कहाँ मिल सकता है। पहले हम ये रेंज तैयार कर लेते हैं अपनी, जो आज मार्केट ने रेंज बनाई है। ये देखिए दोस्तों, आज मार्केट सारा दिन इसी बीच में कंसोलिडेट करता रह गया। अब कल के सेशन में मार्केट अगर इस बीच में ओपन होता है कहीं 855 और ये 777, इस बीच में ओपन होकर नीचे 755 को क्रॉस करता है तो पहला ट्रेड हमें हमारे लिए जा सकता है 44,666 तक और दूसरा लेवल होगा 44,555 का। अगर मार्केट इस बीच में ओपन होता है और इस हाई को नहीं तोड़ता है, जो मैंने हाई बनाया हुआ है 855 60 के आसपास का, इस बीच में कंसोलिडेट करने के बाद नीचे की तरफ निकलता है तो नीचे की तरफ पहला टारगेट हमें इस लेवल के आसपास तक ला सकता है जो कि 666 के आसपास है। I hope आप सभी को दिखाई दे रहा होगा ये देखिए दोस्तों, ये वाला टारगेट पहला टारगेट हमें यहाँ तक लेकर आ सकता है और दूसरा ला सकता है इस लो के आसपास।
यानी कि जो 2-3 दिन पहले का जो लो बना हुआ है ये लो, पहला टारगेट हमारा ये होगा 666 के आसपास का, और दूसरा टारगेट ये होगा 555 के आसपास का। नीचे के दो टारगेट होंगे। कंडीशन यही होगी कि मार्केट इस रेंज में ओपन हो। अगर मार्केट इस रेंज में ओपन होगा, ऊपर कहीं ओपन होता है उसके बाद नीचे के 755 को ब्रेक करता है तो मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं होगा। अब ऊपर की तरफ देख लेते हैं हम, ये सब हटा देता हूँ। ऊपर की तरफ दोस्तों होगा कि मार्केट 44,922 और 45,000 के बीच में, यानी कि ये जो रेंज है इस बीच में ओपन हो, 44,900 के आसपास ओपन हो और यहाँ कंसोलिडेट करे कुछ टाइम, और जैसे ही 45,055 को निकालता है तो ऊपर की तरफ टारगेट, पहला टारगेट निकल के आ सकता है 45,122 का, और दूसरा टारगेट होगा 45,222 का। ऊपर की तरफ ये दो टारगेट होंगे, नीचे की तरफ भी दो टारगेट मैंने बता दिए हैं। कंडीशन दोस्तों यही होंगी कि मार्केट ऊपर की साइड में अगर ओपन होता है तो 44,922 और 45,000 के बीच में ओपन हो। ऐसा ना हो कि 45,000 के 45,033 से 55 के आसपास ओपन हो, वहाँ रुक के फिर ऊपर भगे, वहाँ उसे रुकने दीजिएगा दोस्तों 5-10 मिनट 15 मिनट, उसके बाद देखते हैं क्या क्या प्राइस एक्शन बनता है। और दोस्तों जब तक मार्केट, जो मैंने पहले डेली चार्ट पर चलते हैं हम, मैंने पहले ही बताया था फिर बता रहा हूँ कि जब तक मार्केट इस रेड कैंडल के अंदर, ये जो आप कैंडल देख रहे हैं, जब तक इस कैंडल के अंदर रहेगा तब तक हमें अच्छे मूवमेंट नहीं मिल, मेरे हिसाब से नहीं मिल सकते हैं। होने को हो भी सकता है कि एकदम से मार्केट एक तरफ का मूव दिखा दे, लेकिन उस पर मुझे उस पर कोई भरोसा नहीं होगा जब तक मेरा सेटअप क्लियर नहीं होगा। अब मार्केट अपर साइड में जो रेड कैंडल बनी हुई थी इसके अपर साइड में कंसोलिडेट कर रहा है, और जब इसके ऊपर क्लोज कर देगा तो हमें एक अच्छे मूवमेंट देखने को मिल सकती है। अब इस कैंडल का एनालाइज करके हमें मूवमेंट कहाँ कहाँ तक मिल सकती है, इसकी मैंने लास्ट वीडियो बनाई हुई है, उसे आप जाके देख सकते हैं। I hope दोस्तों जो मैंने ये वीडियो बनाई है और जो ये सेटअप बनाया है ये आपको समझ में आया होगा। और दोस्तों अगर मेरी वीडियो देखकर, मैं प्रॉफिट की बात नहीं कर रहा कि आपका प्रॉफिट हो रहा है नहीं हो रहा है, वो तो आपके रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट के ऊपर है। लेकिन हाँ, अगर मेरी वीडियोस देखकर आपका लॉस कम हो रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं कल की वीडियो में। धन्यवाद।